दोस्तों, फिर से एक नया वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे reliance power LTD का और इसका ग्राफ एनालाइज करके देखेंगे कि यहाँ अभी के डेट में, आज के डेट में कितना प्राइस चल रहा है, लो कितना गया है, हाई कितना गया है और क्या प्रॉफिट देने वाला है आज की डेट में या फिर नहीं देने वाला है, लॉन्ग इन्वेस्टर क्या क्या करे और जो रोज की है वो क्या करे, सब कुछ लेके आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। उसके साथ साथ हम आपको कंपेयर करके भी दिखाएंगे कि कौन सा कंपनी आगे चल रहा है, कौन सा कंपनी थोड़ा डाउन चल रहा है और फाइनेंशियल इसका क्या है, सब कुछ लेके बात करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी तरह का टेक्नोलॉजी और जॉब रिलेटेड वीडियो आपको आगे भी हमेशा मिलता रहेगा। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ग्राफ्स को आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। देख सकते हैं ग्राफ देखकर आपको समझ में आ गया होगा कि आज के मार्केट क्या है। आगे जानने के लिए वीडियो को शुरू आगे जानने के लिए वीडियो को गौर से देखते रहिए। सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं ओपन के टाइम, जब ओपन हुआ था तब कितना प्राइस था। यहाँ पर देख सकते हैं थर्टीन पॉइंट फिफ्टीन और यहाँ पर हाई प्राइस कितना गया था थर्टीन पॉइंट फोर जीरो, लो कितना गया था ट्वेल्व पॉइंट नाइन जीरो। इसका मार्केट कैप्चर की बात करें तो मार्केट कैप्चर यहाँ पर देख सकते हैं three point sixty four thousand crore का है, जो कि अच्छा खासा है। अब यहाँ पर हम अगर ऊपर पाँच दिन के बात कर ले, पाँच दिन में देख सकते हैं यहाँ पर कितना ज़्यादा गिरावट आया था। हमने पहले दो दिन पहले मतलब शुक्र फ्राइडे और थर्सडे को हमने आपको बोला था ग्राफ्स एनालाइज करके कि यहाँ से देख सकते हैं किस तरह से डाउन फिर up down up down up करते गया। लेकिन जब यहाँ पर गया, ये जो डाउन सर्किट देख रहे हैं आप, यहाँ पर हम दिखाने की कोशिश करेंगे कितना डेट था। यहाँ देख सकते हैं सोलह जुलाई था और क्लोज के टाइम में ये काफ़ी ज़्यादा डाउन सर्किट में चल गया था और लोग जो है परेशान हो गया था कि अब क्या होगा, क्योंकि रोज का जो है वो तो घाटे में चला गया। लेकिन उसके बाद हमने बोला था कि मंडे को ये जो reliance power LTD है ये ऊपर तक जाएगा, ये आप करेगा, ग्रोथ करेगा ही करेगा, ये पटरी में आएगा ही आएगा। तो आपको हमने बोला था जो लॉन्ग इन्वेस्टर है उसको बोला था होल्ड करना चाहिए, अभी कुछ भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लॉन्ग लॉन्ग इन्वेस्टर को हम हमेशा बोलते हैं कि आपको आ, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप लॉन्ग इन्वेस्टर हो, आपको एक दिन दो दिन का एनालाइज नहीं करना है, आपको लॉन्ग तक जाना है, तो आपको यहाँ पर ध्यान नहीं देना है। सबसे पहले यहाँ पर अगर ये वन मंथ की बात करें तो यहाँ पर भी देख सकते हो किस तरह से मार्केट डाउन हो चुका है। यहाँ पर से हम यहाँ से शुरू करते हैं तो यहाँ पर किस तरह से मार्केट डाउन हुआ है, आप इस नज़रिए से देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कितना यहाँ डाउन सर्किट देखने को मिल रहा है। अब देखिए यहाँ पर टेंशन किसको हो रहा है, टेंशन उसको हो रहा है जो यहाँ पर इन्वेस्ट किया था, ठीक है, टेंशन उसको हो रहा है जो यहाँ पर इन्वेस्ट किया था, ठीक है ना। तो इस तरह से आपको थोड़ा समझना चाहिए, आप इन्वेस्ट करते हो तो आपको थोड़ा ध्यान लगा के इन्वेस्ट करना चाहिए। अब देखिए जब हम सिक्स मंथ की बात करें तो सिक्स मंथ में आप देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर हाई रैंकिंग पर गया है, ठीक है ना।
अब यहाँ पर से अगर देखोगे तो कितना हाई जंप किया था, लेकिन यहाँ पर जो इन्वेस्ट किया था उसको तो डाउन दिखाई मिल रहा है, उसको तो घाटा दिखाई मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है, कि क्योंकि गलत टाइम एंट्री लिया था। अब यहाँ पर हम एक बात और करेंगे कि यहाँ पर एक साल के देखिए कई ज़्यादा प्रॉफिट दे रहा है, लेकिन वहीं पर अगर पाँच साल की बात करें तो पाँच साल में यहाँ काफ़ी ज़्यादा गिरावट आ गया है, काफ़ी ज़्यादा गिरावट आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर से देखिए कितना ज़्यादा डाउन सर्किट देखने को मिल रहा है। लेकिन आज के डेट में अगर हम बात करें तो यहाँ पर वन डे के बात करें तो आज के डेट में देखिए कल प्राइस अच्छा खासा किया था, कल अच्छा खासा ग्रोथ किया था, अच्छा खासा प्रॉफिट दिया था। You know यहाँ पर आप देख सकते हो, जैसे कि हम यहाँ पर दिखाने की कोशिश करेंगे, देख सकते हैं यहाँ पर कितना ज़्यादा प्रॉफिट था, ठीक है, कल। लेकिन आज के डेट में देख सकते हैं ओपन के टाइम से ही ये धीरे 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 डाउन सर्किट में चल गया है, काफ़ी ज़्यादा डाउन सर्किट में आ गया है, जो कि टेंशन की बात है। अभी यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ जब ओपन का मार्केट था, ओपन के वक्त यहाँ पर से एकदम ऊपर तक कुछ भी नहीं गया, सीधे एकदम डाउन सर्किट में आ गया है और काफ़ी ज़्यादा डाउन सर्किट यहाँ पर दिखा रहा है। अभी बज रहा है दस बजकर पचास मिनट, तो यहाँ पर अभी मार्केट बाकी है, लेकिन आज के डेट में हमें लगता है, हमारा जो एक्सपीरियंस है, हमें लगता है ये आगे आज के डेट में नहीं जा नहीं जाएगा, आगे ग्रोथ नहीं पकड़ेगा, ठीक है ना। तो आपका मर्जी, आप यहाँ पर होल्ड कर सकते हो या फिर सेल कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर हमने बताया हूँ क्योंकि देखिए हम हंड्रेड परसेंट यहाँ पर नहीं बता सकता हूँ, क्योंकि फिफ्टी फिफ्टी कोई भी नहीं बता सकता है कि आज के डेट में ये फिर से रिकवर करेगा या फिर नहीं करेगा या फिर डाउन सर्किट में ही चलता जाएगा, ठीक है, ये कोई भी बता नहीं सकता है। तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा नॉलेज लगाना है, थोड़ा सा सोचना है कि हमें क्या करना चाहिए, क्या ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। दो ऑप्शन आपके पास है, क्या ऊपर जाएगा क्या नीचे आएगा, एक ऑप्शन ऊपर एक ऑप्शन नीचे, आपको सोचकर यहाँ पर इन्वेस्ट करना होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर देख सकते हैं आज के जो प्रॉफिट है, ये प्रॉफिट तो यहाँ पर देख सकते हैं, प्रॉफिट कुछ भी नहीं है, यहाँ पर माइनस जीरो पॉइंट फिफ्टी के साथ यहाँ पर प्रॉफिट है, मतलब डी ग्रोथ एकदम डाउन सर्किट चल गया है, यहाँ पर प्रॉफिट जो है माइनस पे चला गया है फिफ्टी परसेंट, जीरो पॉइंट फिफ्टी चला गया माइनस पे, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर हम ग्रोथ की बात करें तो यहाँ पर ग्रोथ भी देख सकते हैं three point three seven percent के साथ ये डाउन चल गया है, डाउन सर्किट में दिखा रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जो कि अभी भी बढ़ रहा है। देखिए three point seventy five percent हो गया है। आज के डेट में हमें नहीं लगता है ये पटरी पर आएगा, लेकिन आपको यहाँ पर नॉलेज लगाना है, सोचना है कि हमें क्या करना चाहिए। अब जो लॉन्ग इन्वेस्टर है उसको क्या करना चाहिए, लॉन्ग इन्वेस्टर को तो अभी वेट करना ही चाहिए, क्योंकि देख सकते हैं वन मंथ की जब हमने बात किया था, देख सकते हैं वन मंथ के, तो यहाँ पर डाउन सर्किट, लेकिन सिक्स मंथ की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से लेवल हाई लेवल तक गया था। लेकिन जो यहाँ पर इन्वेस्ट किया था तो उसको लॉस देखने को तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन यहाँ पर जो इन्वेस्ट किया था उसको यहाँ से यहाँ तक लेके हाई प्रॉफिट मिला था। लेकिन जो लॉन्ग इन्वेस्टर है जो यहाँ पर जाके भी इन्वेस्ट किया, वेट किया था, होल्ड किया था, उसको यहाँ तक थोड़ा सा नुकसान देखने को मिला। लेकिन यहाँ पर से यहाँ पर हमें बात करें, या अगर इन्वेस्टर, ये इन्वेस्टर अगर लॉन्ग तक इन्वेस्ट होल्ड कर रहा है तो यहाँ से देख सकते हैं यहाँ तक उसका प्रॉफिट है, उसका नुकसान नहीं है, यहाँ पर प्रॉफिट है, ठीक है ना। यहाँ पर देख सकते हैं प्रॉफिट है, उसका लॉस नहीं है। लेकिन यहाँ पर हम और एक बात करेंगे वन ईयर का, वन ईयर का यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर भी प्रॉफिट दिखा रहा है, लेकिन सिक्स मंथ के जितना दिखा रहा है उससे थोड़ा इधर उधर हुआ है, बट कोई हमें यहाँ पर देख, चेंजेस देखने को नहीं मिल रहा है। देखिए सिक्स मंथ के जब बात करें तो सिक्स मंथ के देखिए ऊपर में यहाँ पर देख सकते हैं आप, एक मिनट, यहाँ पर देख सकते हैं आप ग्रोथ की बात करें तो 2.68.57% ग्रोथ है और प्रॉफिट कितना है, प्लस पॉइंट के साथ 9.40, ठीक है। अब हम एक साल की बात कर लेंगे, एक साल में कितना है तो एक साल में दिखा देते हैं आपको। वन ईयर जब कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए जो ग्रोथ है वो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हो, आप अंदाज़ा लगा सकते हो क्या डिफरेंस है। Two hundred fifty eight point three three percent growth है और यहाँ पर प्रॉफिट की बात करें तो प्लस पॉइंट के साथ nine point three zero profit दे रहा है, जो कि थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, ज़्यादा डिफरेंस यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन आज के डेट में अगर बात करें जो रोज़ का है वो उसके लिए आज डे अच्छा नहीं है। आज देखिए डाउन ग्रोथ में शुरुआती से डाउन ग्रोथ में आ गया है और ये आपकी तरफ हमें नहीं लगता है आपकी तरफ जा सकता है ट्वेंटी परसेंट, लेकिन डाउन पे ही रहेगा, एट्टी परसेंट चांस है। तो हमारे एक्सपीरियंस थ्रू आपको बताया है, लेकिन आपको यहाँ पर सोचना है कि हमें क्या करना चाहिए, हमें यहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये डाउन साइड में है। ऐसा नहीं कि ये रिकवर नहीं करेगा, अभी टाइम बाकी है, अभी शुरुआत हुआ है, रिकवर भी ये कर सकता है, ठीक है, क्योंकि कई दिन से ये डाउन ग्रोथ पे है तो ये रिकवर करने की कोशिश करेगा जो रिलायंस कंपनी है, पावर जो कंपनी है वो, ठीक है। अब यहाँ पर कंपेयर की थोड़ा सा बात कर लेते हैं। कंपेयर की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं सब कुछ डाउन सर्किट में आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पर three point zero four percent के साथ डाउन ग्रोथ में, जो कि काफ़ी एकदम डाउन चल गया है। और यहाँ पर टाटा पावर कंपनी की बात करें तो ये भी देख सकते हैं आप डाउन सर्किट में अच्छा खासा डाउन सर्किट में चल गया है। जो रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर है उससे भी थोड़ा सा ज़्यादा डाउन सर्किट देखने को मिल जाएगा, three point one एट परसेंट के साथ डाउन ग्रोथ दिखाई पड़ रहा है। अब यहाँ पर नीचे थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं रिलायंस कैपिटल लिमिटेड, ये कल हमने दिखाया था कितना ज़्यादा यहाँ पर प्रॉफिट दे रहा था, लेकिन आज के डेट में देखोगे तो यहाँ पर देख सकते हैं सबसे ज़्यादा यहाँ पर डाउन लोअर सर्किट पे है, 3.48% के साथ डाउन चल गया है। यहाँ पर वही बात करें रिलायंस कम्युनिकेशन एलटीडी का, तो ये भी देखिए किस तरह से डाउन सर्किट में सबसे ज़्यादा डाउन सर्किट चल रहा है, 4.88% डाउन सर्किट में दिखाई पड़ रहा है। वहीं पर बात करें सुजलॉन एनर्जी एलटीडी, तो यहाँ पर चेंजेस देखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि पहले भी हमने दिखाया है, पहले भी ये डाउन सर्किट में था, अभी भी डाउन सर्किट में है और आगे भी लग रहा है डाउन सर्किट में ही जाएगा, लेकिन रीग्रोथ करने की चेष्टा या कोशिश कर रहा है सुजलॉन एनर्जी जो है ये आप जा सकता है। लेकिन अभी के डेट में कंपेयर करें तो यहाँ पर देख सकते हैं सब कुछ यहाँ पर जो भी बात किया हूँ, Tata power, Reliance capital, Reliance communication, Reliance infrastructure, जो सब कुछ यहाँ पर डी ग्रोथ देखने को मिल जाएगा। वहीं पर हम अगर फाइनेंशियल की बात कर लेंगे तो फाइनेंशियल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा 2020 का सितंबर महीना, मार्च महीना, मार्च का 2021 का कितना था ना रेवेन्यू था 1.65 थाउजेंड करोड़ का। और यहाँ की बात करें तो यहाँ पर देखिए डाउन सर्किट देखने को मिल रहा है। नेट इनकम की बात करें तो यहाँ पर प्रॉफिट दिखाई पड़ रहा है one hundred zero one point seventy two percent के साथ आप ग्रोथ चल रहा है, प्रॉफिट दे रहा है। यहाँ पर नेट प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो यहाँ पर one zero one hundred zero one point eighty eight percent के साथ आप ग्रोथ में जा रहा है, जो कि काफ़ी अच्छा शानदार कर रहा है। यहाँ पर ऑपरेटिंग इनकम की बात करें तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा दिखाई पड़ेगा आपको आप ग्रोथ के साथ यहाँ पर, तो ये गुड न्यूज़ है। देखिए यहाँ पर कितना ज़्यादा दे रहा है ना, यहाँ पर six six hundred seventy one point one percent के साथ ये आप में जा रहा है, ठीक है ना, ये भी आप में जा रहा है, ये भी आप में जा रहा है। और नीचे अगर हम बात करें, जब हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर और भी कुछ है तो वो भी हम बता देने की कोशिश करते हैं। कैश ऑन हैंड, ये भी देखिए आप ग्रोथ के साथ जा रहा है 152.29% के साथ आप ग्रोथ में जा रहा है। कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू बात करें तो यहाँ पर थोड़ा सा डाउन सर्किट देखने को मिलेगा, लेकिन ये भी आप सर्किट में ही जा रहा है, ऊपर की तरफ ही जा रहा है। तो यहाँ से काफ़ी अच्छा आपको नॉलेज मिला होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you very much video देखने के लिए।